हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों आज के वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कुछ हमारे सब्सक्राइबर ने हमसे सवाल किया था कि सर अब मेरा पुराना छत है लेकिन और मुझे छत आगे एक्सटेंड करना है, यानी कि पुराने छत से हमें कुछ नया छत उसमें जोड़ना है या फिर छज्जा निकालना है तो छज्जा भी उसमें जोड़ना चाहता हूँ, तो इसको कैसे जोड़ा जाए। तो वो वही वीडियो मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ। वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि जो भी इसमें गलतियाँ लोग करते हैं जिससे बाद में छत में क्रैक आ जाता है, लीकेज प्रॉब्लम होने लगता है, वो चीज़ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये पुराना छत है, अब इसके लिए यहाँ पे हिल्टी चला के पहले उसको तोड़ा जा रहा है, ठीक। तो सबसे पहले लोग गलतियाँ क्या करते हैं कि छत को तोड़ने में, यानी पुरानी जो हमारी स्लैब होती है, छत होती है, उसको तोड़ने में लोग सीधी सीधी उसको क्या करते हैं कि वो काट के एकदम सीधा सीधा और फिर उसी में सरिया वहाँ बिछा के और फिर उसको ढलाई कर देते हैं। लेकिन आपको दोस्तों सीधी एकदम उसको कटिंग नहीं करना है। यहाँ जैसे देख रहे हैं कि यहाँ जो कटिंग हो रहा है ये तिरछा किया जा रहा है, टेपर बनाया जा रहा है। टेपर आप देख सकते हैं कि जैसा कि यहाँ पे सीधा जो छत है हमारा वो सीधा नहीं रख के आप जैसे यहाँ देख रहे हैं इसको तिरछा किया जा रहा है, ताकि जो हमारा नया स्लैब जो ढलाई होगा वो हमारे पुराने स्लैब पे और पीछे तक आके उस पर चढ़ जाए, रेस्ट करे। तो इस तरीके से हमारा छत मजबूत होगा। अब लोग बहुत जगह देखते हैं हम क्या है कि सीधा सीधा वहाँ पे काट के और फिर वहीं से आप छत डाल देते हैं, तो वहाँ लीकेज का प्रॉब्लम होता है क्योंकि दो छतों के बीच में अच्छे से ज्वाइंट नहीं बनता है। तो एक तो ये प्रॉब्लम होता है। दूसरा, आप जैसे यहाँ देख रहे हैं कि उस साइड मेरे पास वहाँ पे कोई हमारा बीम है वहाँ पे और उधर हमारा कोई छत नहीं है। अब हमें बीम में वहाँ पे सरिया अपना उसको काटना था, लेकिन वहाँ काटना पॉसिबल नहीं था, वहाँ से हिल्टी चला के उसको टेपर करना क्योंकि उसके ऊपर दीवार है। तो हमने उधर क्या किया है कि सरिया वहाँ पर ड्रिल किए हैं, उसको छेद करके उसमें चार इंच सरिया अंदर घुसाया गया है। अब उसको देखिए यहाँ पे दोस्तों जैसे देख रहे हैं कि चार चार इंच कम से कम आपको जो सरिया है वो अंदर आपको ड्रिल करके घुसाना है, ठीक है। अगर मेरे पास उधर भी जगह रहता कि कटिंग करके उसको टेपर करके तब सरिया उस पर रखते, जैसे इस साइड हुआ है, तो वैसा केस वहाँ मेरे साथ नहीं हो रहा था, इसलिए आप देख रहे हैं इस साइड भी वही हाल है। तो मैं यहाँ पे ड्रिल करके और सरिया को घुसा रहा हूँ। तो ये दोस्तों जो ड्रिल हुआ है ये सिर्फ आपको ऐसे ही ड्रिल करके सरिया नहीं घुसाना है। मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि जब आप ड्रिल करके सरिया घुसाते हैं, यानी जब सरिया जाम करते हैं तो उसको कैसे करना है। अब अगला जो मेथड हमारा होता है पहले मैं वो दिखा देता हूँ। यहाँ आप देख रहे हैं कि जो हम टेपर छत काटे थे जिस पे हमें नया छत डालना है, उसके लिए हम करेंगे क्या कि हम यहाँ पे पहले अपना कुछ chemical होता है, chemical साइड साइड से पूरे छत पे डालेंगे, फिर ढलाई करेंगे। तो यहाँ जो chemical मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ डॉक्टर फिक्सिट का तीन सौ एक यू आर पी है। यहाँ पे डाल को उसको अच्छे से मिलाएंगे और उसको जब तक मिलाना है जब तक वो पूरी तरीके से अच्छे से पेस्ट नहीं बन जाए, पूरी तरीके से अच्छे से उसको मिला के और उसके बाद फिर आपको जहाँ जहाँ भी छत है वो आगे मैं दिखाऊंगा आपको कैसे वहाँ पे लगाना है।
वो चीज़ हम लिया है यहाँ पे। और जो हमारा ये छत है आप देख रहे हैं साइड साइड में जहाँ पे हमने कटिंग किया है, जो हमारा joint होना है जहाँ पे, वहाँ पे ये जो हमारा घोल जो बन के पेस्ट हमारा तैयार हुआ है, इसको अब हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देख सकते हैं आप कि यहाँ जितने भी हमारा ऊपर तक आपको जो ये पेस्ट है, पेस्ट को जितना भी कटिंग हुआ है सब जगह आपको इसको पहले लगा देना है। जितना भी है सब जगह आप अच्छे से इसको लगा दें। और दोस्तों पेस्ट एकदम आप पतला नहीं करें, थोड़ा सा मोटा ही रखना है कि थोड़ा सा, क्योंकि कि वो चिपक जाए, जहाँ भी आप डालें वो चिपक जाए। और फिर जब आप उस पर मसाला करें ढलाई के लिए तो उस पर बॉन्डिंग बना ले, तो ऐसे आपको करना है, ठीक है। तो ये पूरी जहाँ जहाँ भी जितनी साइडें हैं चारों साइड में आपको यहाँ पे जो पेस्ट है वो पेस्ट को यहाँ पे देख सकते हैं आप कि लगा देना है और ऊपर तक लगाना है। पेस्ट लगाने से पहले एक काम और कर सकते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है कि पानी से ही पहले अच्छे से जितना भी ये हमारा कटिंग हुआ है उसको पानी के फुहारा मार लें ताकि वो सफाई हो जाए अच्छे से। सफाई होने के बाद फिर आपको ये पेस्ट लगाना है, घोल उस पर लगा देना है। अब मैं आग, आगे आपको दिखाता हूँ कि वो मैं जिस साइड मेरा जो है कटिंग नहीं हुआ है, ड्रिल करके सरिया डाला गया है। तो अगर ऐसा केस आपके साथ बनता है कि सरिया उसमें ड्रिल करके डाल रहे हैं तो आपको कम से कम तीन से चार इंची ड्रिल करके तब अंदर सरिया डालना है। लेकिन सरिया डालने से पहले आपको करना क्या है वो चीज़ आप देख लीजिए। इसमें हमने क्या किया कि आ, सीमेंट ले लिया। अब यहाँ सौ एम एल जो chemical था मेरा, सौ एम एल chemical इसमें मैं डाल लिया। अब उसको अच्छे से मैं क्या करूँगा कि इसको पेस्ट बना लूँगा, इसको भी अच्छे से उसको मिला के पेस्ट बना लेना है। अब यहाँ देख सकते हैं कि उसको अच्छे से हाथ से भी मिलाया जा रहा है ताकि उसमें जो पता चल सके कि कितना मोटा कितना पतला हुआ है। तो थोड़ा सा आपको ये एकदम पतला नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है, क्योंकि दोस्तों ये ग्राउटिंग के तौर पे हम यूज करेंगे। वैसे ग्राउटिंग के लिए आपको बहुत सारा मार्केट में chemical मिल जाता है, सीका का मिल जाता है, फॉस्रोक का मिल जाता है, ठीक है, डॉक्टर फिक्सिट का भी मिल जाता है। अभी जो हमारे पास डॉक्टर फिक्सिट का यू आर पी chemical है, हम उसी का यूज कर रहे हैं। और ये जो अब पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब देख रहे हैं आप ये जो स्टील है जितना हमें ड्रिल करना था, ये करीब तीन से चार इंच हमारा ये अंदर ड्रिल हो रहा था। तो पहले हम इसको अच्छे से सफाई कर लिए। सफाई करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमको इस पर अच्छे से जो है पेस्ट हम बनाए थे उसको लगा देना है। लगाने के बाद फिर आपको क्या करना है कि जहाँ पे आपने छेद किया था उसको क्या करना है, थोड़ा सा पानी फेंक के उसको साफ़ कर लेना है। जो मेरा होल था उसको पानी फेंक के वहाँ से साफ़ हो जाएगा। तब ये जो सरिया है आप सरिया उसमें इंजर्ट कर दें, सरिया आप उसमें अंदर डाल दें। इससे दोस्तों क्या होगा कि जो है हमारा सरिया जो अब जब अंदर जाएगा तो इसमें सीमेंट और chemical मिल गया तो वहाँ अंदर जाके अच्छे से बॉन्डिंग बना लेगा जो हमारा पुराना कंक्रीट है उसके साथ। ये दूसरा स्टील भी देख रहे हैं। तो जितने भी आप सरिया हैं उस साइड के जो, जो आपको ड्रिल करके डाल रहे हैं सब में आपको ये ग्राउटिंग ऐसे आप chemical मिला के बना के लगा ले। फिर आप इसको अपने जो जहाँ जहाँ आपने छेद किया है वहाँ पर इसको लगा दें। इस तरीके से आपका जो है छत है काफ़ी मजबूत हो जाएगा। फिर इतना काम करने के बाद आप उस पर छत की ढलाई कर दें। एम ट्वेंटी ग्रेड का मसाला बनाएं एक डेढ़ तीन रेशियो का, और पूरी छत को आप ढलाई कर सकते हैं। इससे छत भी काफ़ी आपका मजबूत होगा और कहीं लीकेज का भी चांस नहीं रहेगा।